जबनीर आज में आपको बताने वाला हूँ YouTube के 5 एसी सेटिंग जो अगर आप नहीं जानते हैं तो YouTube चलाना पहुत ही बेकार चीज है. तो जबनीर अगर आप इन सभी ट्रिक्स को अगर आप सीख लेते हैं सेटिंग को जान लेते हैं तो आपको यूटुब चलाने में बहुत ही आपको help होगी तो नमस्कार दोस्तों मैं राजरम प्रसाथ और आप देख रहे हैं सिखे अलिन हंदी तो जबस्तों क्या आप अपने हाथों से fast forward fast backward करके आप परिसान हो चुके हैं और आप चाहते हैं कुछ interesting way में आप इसे forward करना backward करना तो आज में आपको बता हमगा कि आप यह किसे कर सकते हैं तो जबस्तों आपको इसके लिए कुछ नहीं करना है आप अपने mobile में double tap करेंगे तो आपका 10 सेकेंड के लिए fast forward अभी आपका custom set होगा अगर आप चाहते हैं कि आप इसे और ज़्यादा और कम करना चाहते हैं तो वह आप कर सकते हैं double tap करेंगे तो आपका backward हो जाएगा double tap करेंगे तो आपका fast forward हो जाएगा तो यह interesting feature आपके YouTube में already है आपको जाना है अपने three dot के setting में और यहाँ पे आपको जाना है setting के option में और यहाँ पे जाके आपको जाना है general में और general में जाने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं double tap to seek और उसके बाद यहाँ पे आपका सुमाइच कर सकते हैं कि आप कितना second के लिए चाहते हैं fast forward करना backward करना यहाँ से आप वो चीच कर सकते हैं तो यहां तो क्या आप चाते हैं कि आप इंडिया में रहके किसी और कंट्रे का ट्रेंडिंग पेज देख सकें कि वहां पे अभी कौन सा मसालेदार ट्रिक चल रहा है कौन सा मसालेदार वीडियो अभी ट्रेंडिंग में है कौन सा ऐसा वीडियो है तो वह आप कर सकते हैं लोकेशन पर क्लिक करके आप यहां पर उस कंट्री का चूच कर लिए जिस कंट्री में आप देखना चाहते हैं तो for example मैं यहां पर चूच कर लेता हूं यूनाइटेड इस्टेट यूएस यानि के अमेरिका अब यहां पर देख सकते हैं आप अगर trending page में आये तो आपको जो trending page मिलेगा वो यहां पर आपको united state का मिलेगा और यहां पर बड़े आराम से सब चीज देख सकते हैं तो जहांस्तो क्या आपका फोन ओला और उबर की तरह सेरिंग ओप्शन है मिन्स आपका फोन आपके फैमिली मिम्मर में से कोई यूज करता है और आप चाहते हैं अपना प्रिविशी तो आप कर सकते हैं बहुत ही आराम से तो अगर आप कोई सर्च करते हैं कुछ चीज और आप उसे डिलीट करना चाहते हैं तो आप वो कर सकते हैं बड़े ही आराम से तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे तो यहाँ पर आपको जाना है 3.0 ओप्शन में यहाँ पर जाना है आपको सेटिंग का ओप्शन में और यहाँ पर आपको जाना है हिस्ट्री और फ्रिवीशी का ओप्शन में और यहाँ पर आप बड़े ही आराम से यह सब कर सकते हैं तो जैसे कि यहाँ पर किलियर सर्च हिस्ट्री पर आप किलिक करेंगे तो यहाँ पर आप सारी चीज़े clear कर सकते हैं जो भी आपने search किया होगा already तो यहाँ पर click करके आपका सारा चीज़ delete हो जाएगा तो दोस्तों क्या आप चाहते हैं कि आप यह सब बार-बार नहीं करना चाहते हैं और आप इसे बड़े ही आराम से simply आप इसे pause करना चाहते हैं मतलब आप नहीं चाहते हैं कि मेरा search history रहे तो आप यह कर सकते हैं तो जैसे कि यहाँ पर आप pause search history पर अगर आप click कर देते हैं तो आपका जितना भी history होगा वह आपका pause हो जाएगा और इसी परकास से अगर आप चाहते हैं कि आप कुछ videos देखते हैं आप उसे भी चाहते हैं कि आप वह कोई और ना देख सके तो आप इसे भी कर सकते हैं पर आप तो जैसे तो क्या आप कुछ interesting way में कुछ चीजों को search करना चाहते हैं लाइक अगर आपने WhatsApp का ट्रिक सर्च किया तो आप चाहते हैं कि जो भी major search history मिले वह latest मिले तो यहां पर देख सकते हैं मैं अभी search किया हूं तो यहां पर 5 months, 7 months, 1 year, 8 months, 7 months इतने सारे long है तो आप चाहते हैं कि मुझे latest मिले तो यहां पर आपको एक setting का icon दिख रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे और यहां पर आपको कुछ चीजों का option दिख रहा है तो इस तरह से आप इस feature का use कर सकते हैं और इसी परकार से यहां पर setting का icon में बहुत सारी चीज़े दी गई हैं जैसे कि आप अगर चाहते हैं 4K वीडियो सर्च करना keyword 4K तो आप देख सकते हैं अगर आप HD देखना चाहते हैं तो आप HD देख सकते हैं 3D वीडियो देखना चाते हैं वो भी देख सकते हैं तो यहां पर सारी चीज़े हैं आप click करके अप उन्हें apply करके और एक एक करके आप देख सकते हैं उमीद करता हूं कि आज की ये आपको वाइब सेटेंग यूटूब की आपको काफी पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक किजेगा अपने दोस्ते के शेयर किजेगा और इस चैनल को सब्सक्राइब किजेगा ऐसी कूल और अमेजिंग वीडियो के लिए सुमिलते हैं